सामयों अलेकूम है इन थांपी सके का रहे था हैन घालपी फी मिनगर्ण करनी है यह इंफॉल्पी और इन से सबस्षेटे किसी बीजिक को जलाना क्या करना जलाना किस्वी सीजेग Horizon ले लो एक मोल लेके उस चीज़ को जला दो उस वत कितनी अमाउट में नर्जी रिलीज होती है एब्सॉर्ब होती है वह हमारे पास इन्थॉल्पी ऑफ कंबर्शन होती है मैं सिंपल सी एक्जेम्पल देता हूं हमारे घड़ों में जो गैस आती है वह होती है इसको कहते हैं म जलाने का बाद कितनी अमाउट में नर्जी रिलीज होती है वह जो अनर्जी रिलीज होगी उसको नाम देते हैं इन्थॉल्पी ऑफ कंबर्शन का नाम देंगे इसको इन्थॉल्पी आपने याद रखनी है अब इसके बाद एक बात तो याद रखिएगा जब भी कुछ च जो जो अनर्जी रिलीज होती है जाब कोई भी किसी बीजीज का एक मौल लेक उसको जिला दिए रहे चलो इसकी डैक्रिशन लिखो सबसे पहले इस स्टैंड़ इन्थॉल्पी चेंज दा स्टैंडर्ड कि इंथॉल्पी चेंज इंथॉल्पी चेंज एट विच स्टैंडर इन्थाल भी चैंड जहां हम रहे क्या होता है अनर्जी एमिट एनर्जी इस एमिट अच्छा एमिट नहीं लिखना चाहते हो तो इसकी जगह पर रिलीजड भी लिख सकते हो कहा लिख सकते हो रिलीजड एमिट गृषा जब किसी भी शयचा के एक मौल को सबस्टांस इस बड़ इस बड़ इन एक्सेस ओफ उक्सीजन इन एक्सेस ओफ ऑक्सीजन ऑक्सीजन की मजूदगी में जलाना है इस वक्त जो एनर्जी रिलीजड होती है इसको हम नाम जगते है इसको हम क्या रहे होते हैं अभे किसी भी चीज़ को लो आवदकि Owen की मजूदगी में जिलाओ जलाने के बाद जो सुनरी मिलीज होती है उस अनरजी को हम नंभे होती है उस चार दिसक्स करने होता पहले नंबर बर डे मात कि手री प्रिप्रिजेनेशन होता जाती है खलग हमं ब बात करते हैं रिप्रीजैनटेशन भी जेर्देशन एकर oke sunday देखे स्टेंडड़ के इंथालपी क्यों मैं बात करूं शेंज त्म को डेल्ता है नौट से डाट का मतलब याद मेरे गजान देता हूस करते हैं और कौन सी चेहं ऑचाओ यहां पर लिख दो कि यहां और पास standard enthalpy of combustion होगी इसकी रिप्रिजेंटेशन आगी रिप्रिजेंटेशन के बाद हमारे पास next आजेगा process कौनसी चीज प्रॉसेस यह तरीका कार कौनसा एक्जो थर्मिक एंड़ थर्मिक याद रिखेगा जब भी किसी भी चीज़ को जलाते हो तो energy हमेश हर लीज होती है so this is a exothermic process the process is the process is exothermic exothermic process exothermic होगा अब लास में हमारे पास आ जाते एक्जेंपल एक्जेंपल दो दे देंगे एक वो एक्जेंपल होगी जो हम पीछे से लगातार लगातार डिसकस करते हैं चले सबसे पहरे वो लिख देते हैं कार्बन को जब oxygen की मजूद्गी में जिलाया जाए तो है हमारे पास बना देता है carbon dioxide gas और यहां हमें डेल्टा H of combustion होती है वह होती है मारे पास one sorry three ninety seven minus में point three ninety three point three ninety seven point three I think इस तरह होगा सब्सक्राइए three ninety three ninety three point seven यह हमारे पास इसकी value है three ninety three point seven जो हम पीछे बारे कुछ reactions के दर लिक्ट करें किलो जाओल पर मोल किलो जाओल पर मोल माइनस यह साइन रिप्रिजेंट करता है कि यह process कौन सा है एक्जो थर्मिक यह ऐसा process है जिसमें हीट रिलीज हुई है इसका आब जो आपकी बुक में एक और एक्जेंपल दीगे है उस एक्जेंपल को देखे कर आप एथाइल अलकॉल ले लो इसको oxygen की मजूद्गी में जलाओ याद रखिए कि कभी वह सरकस उगरा में जायना वह अलकोहल मुग के अंदर डाल को आग को तो करीब लाते हैं वह आग लग जाती है तो असल में इस फाइल अलकॉहल होती है कौन सी चीज़ होती है यह आम जो अलकॉहल पीते हैं यह उसका फॉर्मना है सीट फाइफ और जाता है यहाद रखे कि जब भी कि चीज़ को चलाएंगे कार्मन एक्साड गैस बनती है और स होती है 1.368 माइनस काएगा किलो जावल पर मौल माइनस यह रिप्रेजेंट करता है अग्जो थर्मिक इस प्रॉसेस के अंदर हेटर लेज हुई है यह तो यह हमारे पास इंथाल्पी और कंबर्शन बाद इतनी बात जाद रखे कि चार चीज़ चीज़ा मुमन लिखनी हो घाल्पी बात